अभी मेरी उमर की हैं मुझे चाय बना के बहुत अच्छी चाय बना के दी मैंने सुनाई यहां के पेड़े भी बहुत प्रसेद्ध हैं लेकिन पेड़े नहीं खाए मैंने कि सिलिंडर नहीं खरीद पाते इतना महंगा हो गया है मुझे बताया कि पहले चावल मिलती थी अब साथ रुपए के लिए मिलती है और जो चावल मिलती है सरकार से वो खाने लायक नहीं है मुझे लो अन्न बाग्याद होती इंदन अब यह अक्की सिकता एत उची तवागी इगा ना अक्की तगड़ बेका दरे आयो अर्वत रुपाई के जी कोड़ बेका गी दे आधर यह जिगा सिकता इर्थकंता आखी उटा माडली को सा योग यह वाग इर्थकंता दाल्ला ना नो बालस्ट बारी करनाडक दल बंदी देनी योगर ना शिक दागा और ना खेली देनी ने वह विध्यावंत्रा पदवी कड़ कोड़ तगड़ कोड़ दरां थेड़ी बालस्ट उजना पदवी दारों ना शिक्की दारे चाहे बालना गम्मा का बेटा हो चाहे किसान क बेटा हो, चाहे मजदूर का बेटा हो, आप सब ने अपनी महनत से, अपनी इमानदारी की कमाई से अपने बच्चों की परवरिश की और अपने बच्चों को शिक्षा देलवाईगी है। यहां तक की पूरे देश को करनाटका पर गर्व है लेकिन जहां जहां मैंने पड़े लिखे नौजवान देखे मैंने ये भी देखा कि वो बेरोजगार है आपने मेहनत से पढ़ाया लिखाया इमानदारी से काम किया तो आपने अपनी सरकार से भी ये उमीद की कि आपकी मेहनत के लिए सरकार भी इमानदारी से काम करके आपके लिए कुछ करेगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ बैनों और भाईयों जो सरकार साड़े तीन साल पहले यहां करनाटका में बनी उसकी शुरुआत ही इमानदार नहीं थी आप सोचिए इससे पहले जो कॉंग्रेस की सरकार बनी थी उसने किसान के कर्ज माफ करने शुरू किये थे के अधे की ना मोदलू कॉंग्रेस पख्ष सरकार इदागा रही तरा साल मना माड़ता कंता कार करमगळने नाव माड़त वी अनभाग्या कॉंग्रेस से शुरू किया अनभाग्या हुष आपके स्वास्त के लिए आरोग्य भाग्या था खाने के लिए इंदीरा कैंटीन बनाए गए यह सारी योजनाएं आपकी भलाई के लिए बनी थी आज भी जहां कॉंग्रेस की सरकार है 36 गड़ में 18 लाग किसानों के कर्ज माफ किये गए हैं इवत तुसा कॉंग्रेस सरकारा इर्तकंता 36 गड़ली हदनें टो लक्षा रही तरह साला मनमाड इर्तकंता दो नावल रूसा नोड़ बेग धान का सबसे जादा MSP 2660 गड़ में कॉंग्रेस की सरकार दे रही है किसानों को 9000 रुपए पर एकर सबसेडी मिल रही है मजदूरों को 7000 रुपए हर साल मिल रहे है उनकी मदद के लिए पुरानी पेंशन स्कीम लागू है राजस्थान में कॉंग्रेस की सरकार है वहां भी लागू है राजस्थान में स्वास तापका अधिकार बना हुआ है किसानों का भी कर्द माफ हुआ और इसी तरह से हिमाचल प्रदेश में पुरानी पेंशन स्कीम शुरू कर दी है और आस्ते आस्ते जित्ते वादे किये वो पूरे करने का पूरा प्रयास हो रहा है तो देखिए जब सरकार इमानदार होती है जब सरकार चाहती है कि आपके लिए कुछ काम करें तो करके दिखाती है हम करनाटका के लिए करनाटका के भविशे के लिए बहुत काम करना चाहते हैं करनाटका कोश्करा करनाटका दो प्रतिशत हम रहिए आपको मालूम नहीं होगा आज की जो भाजपा की सरकार है इसमें ढाई लाक सरकारी पद खाली है मतलब ढाई लाक बच्चों को रोजगार मिल सकता था यह पद खाली हैं लेकिन यहां के नौजवानों को नहीं मिले हैं हम गारंटी देते हैं कि हम यह पद भरेंगे हम आपकी मेहनत की आदर करते हैं हम जानते हैं आपने मेहनत से पढ़ाया लिखाया अपने बच्चों को और यह जो रोजगार है यह नौक्रियां जो है यह आपके बच्चों का हक है हम एक योजना शुरू करना चाहते हैं युवा निधी युवा निधी का मतलब है कि जो युवा ग्राजुएट है लेकिन उसको अभी नौक्री नहीं मिली उसको हर महीने तीन हजार रोपे सरकार देगी जो जिसके पास डिप्लोमा है उसको पंद्रा सो रुपे महीने मैंने अन्न भाग्य की बात की 10 किलो चावल मुफ्त मिलेगी अन्न भाग्य में करीब परिवारों को 200 यूनिट बिजली की मुफ्त में मिलेगी इसको ग्रिह जोती कारिक्रम कहेंगे और मेरी बैंडे जो ग्रिहस्त हैं जो घर समालती हैं यह मत समझो कि हम पहचानते नहीं कि आप कितना बोज उठाते हो अभी अभी मैंने खुद मिसाल देखा कि किस तरह साथ बच्चों को पाला लेकिन काम करती रही हैं मेरी उमर की हैं फिर भी आज काम कर रही है